So good morning guys, current affairs के Revision वाले वीडियो में सबसे पहले हम पुराने महीने के Current Affairs का Revision करेंगे। तो पहला प्रश्न है, इन फ्लाइट संचार सेवा यानी कि इन फ्लाइट कम्युनिकेशन शुरू करने वाली पहली भारतीय एयरलाइन कौन सी है? तो आंसर होगा विस्तारा। अब ये एक्चुअली है क्या? तो देखो, टाटा ग्रुप की एक कंपनी है नेल्को, और इसने भारत में एयरलाइंस में यानी कि भारत के ऊपर से जो भी एयरलाइन निकलेगी उसमें जो यात्री बैठे होंगे वो इंटरनेट का इस्तेमाल कर सकते हैं, और ऐसी सुविधा शुरू की है इसने। और सबसे पहले इस सुविधा को, इस सेवा को शुरू करने वाली पहली भारतीय एयरलाइन बन गई है विस्तारा। फिर एक किस राज्य सरकार ने जेल के कैदियों के लिए रेडियो स्टेशन शुरू करने की घोषणा की थी? पश्चिम बंगाल सरकार ने, ताकि जेलों में जो कैदी हैं उनके जीवन को बेहतर बनाया जा सके और उनमें पॉजिटिव चेंजेस लाए जा सकें। फिर है let me say it now नाम की जो बुक है इसके लेखक कौन है? राकेश मारिया हैं, मुंबई के पूर्व कमिश्नर हैं ये। और इस बुक में इन्होंने 26/11 यानी कि ताज होटल पे जो हमला हुआ था उससे संबंधित काफ़ी सारे नए खुलासे किए हैं। फिर है भारत अमेरिका व्यापार परिषद यानी कि यूएस इंडिया बिजनेस काउंसिल ने किसे ग्लोबल बोर्ड डायरेक्टर्स का अध्यक्ष नियुक्त किया? तो आंसर होगा विजय आडवाणी। फिर है पॉलिसी बाजार कंपनी के नए सीईओ कौन है? सर्बवीर सिंह हैं। और सीओओ चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर कौन है? शरत धल्ला है। फिर एक चैटबॉट जिसका नाम है अक्स दिशा, इसको अपग्रेड किया है। ये किसका चैटबॉट है? आईआरसीटीसी का। आईआरसीटीसी मतलब फुल फॉर्म पता है आपको, Indian railway catering and tourism corporation limited. तो अभी आईआरसीटीसी ने ग्राहकों के साथ हिंदी भाषा में बातचीत करने और ई टिकटिंग वेबसाइट का उपयोग आसान करने के लिए ये आस्क दिशा जो उसका चैटबॉट है उसको अपग्रेड किया। फिर एक इसे France press cat web prize से सम्मानित किया गया अहमर खान को। इन्हें आर्टिकल 370 के समय कश्मीर को कवरेज करने के लिए ये पुरस्कार मिला। फिर एक किस राज्य सरकार ने थाई मांगुर मछली के प्रजनन केंद्रों को नष्ट करने का फैसला किया? तो महाराष्ट्र सरकार ने, क्योंकि इस मछली से लोग अस्वस्थ और बीमार हो रहे हैं। फिर है देश को तिलहन उत्पादन में आत्मनिर्भर बनाने के लिए सरकार कौन सा मिशन शुरू करेगी? तो आंसर होगा तिलहन मिशन। कृषि मंत्री हैं हमारे कौन? नरेंद्र सिंह तोमर। फिर है दादा साहब फाल्के इंटरनेशनल अवार्ड्स 2020 में बेस्ट एक्टर का खिताब मिला किसको? ऋतिक रोशन को उनकी मूवी सुपर थर्टी के लिए। और बेस्ट फिल्म भी सुपर थर्टी ही रही थी। ध्यान रखना, देखो आप इससे कंफ्यूज मत हो जाना, एक वो दादा साहब फाल्के अवार्ड है सिनेमा के क्षेत्र का सबसे बड़ा सम्मान, जो कि अभी लास्ट टाइम अमिताभ बच्चन को मिला था, वो अलग है, ये अलग है। ये दादा साहब फाल्के इंटरनेशनल अवार्ड है, ठीक है। बढ़ते हैं आगे। फिर है विश्व मानवाधिकार दिवस यानी कि वर्ल्ड ह्यूमन राइट्स डे, ये हमने कब मनाया? तो आंसर होगा 10 दिसंबर को, और इसकी थीम रही थी youth stand up for human rights. फिर है एंटी डोपिंग एजेंसी, इसका ब्रांड एम्बेसडर भी किसको बनाया गया था? सुनील शेट्टी को।
फिर है वाडा यानी कि वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी, इसने किस देश पे अभी चार सालों का बैन लगा दिया था? तो आंसर होगा रशिया पे। इसका हेडक्वार्टर भी याद रखना, इसका हेडक्वार्टर है मॉन्ट्रियल कनाडा में। फिर है मानव विकास रैंकिंग में भारत किस स्थान पे रहा? तो भारत 129 नंबर पे रहा था। ये रैंकिंग अभी ज, जनवरी या दिसंबर में आई थी और इसमें टॉप किया था नॉर्वे ने। फिर है न्यूज़ ब्रॉडकास्टर्स फेडरेशन, जो कि काफ़ी सारे न्यूज़ चैनल का एक संघ है, और उसका भी अध्यक्ष किसको चुना गया? तो अर्नब गोस्वामी को। फिर है अमेरिका और किस देश के बीच में आयन यूनियन अभ्यास शुरू हुआ था? तो आंसर होगा यूनाइटेड अरब अमीरात में। फिर है world leading sports tourism destination के रूप में किसको चुना गया? तो अबू धाबी को। अबू धाबी जो कि कैपिटल है यूनाइटेड अरब अमीरात की। फिर है सिप्री की रिपोर्ट में कौन सा देश दुनिया में हथियारों का सबसे बड़ा निर्माता है? तो अमेरिका इसका आंसर होगा। फिर है तीस राफेल जेट्स पर किसके नाम के शुरुआती अक्षर अंकित किए गए? B S Dhanoa. B S लिखा हुआ है उनकी टेल पे। बी एस धनोआ जो कि हमारे पूर्व वायुसेना अध्यक्ष रहे। अच्छा, वर्तमान में हमारे एयर चीफ मार्शल कौन है, वायुसेना अध्यक्ष कौन है? तो राकेश कुमार सिंह भदौरिया। तो चलिए कल के Current Affairs को भी रिवाइज कर लेते हैं। पहला प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है, न्यू डेवलपमेंट बैंक के अगले अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया? तो आंसर होगा मार्कोस ट्रायोस को। और ये है कहाँ से, ये किस देश के हैं? तो ये ब्राजील से हैं। और न्यू डेवलपमेंट बैंक का हेडक्वार्टर आपका शंघाई चाइना में है और ये सात जुलाई से अपना पद संभालेंगे। वैसे अभी वर्तमान में इसके अध्यक्ष कौन है? के वी कामत हैं, जो कि भारतीय हैं। फिर है ओरिएंटल इंश्योरेंस कंपनी के सीएमडी के रूप में किसको चुना गया? तो आंसर होगा एस एन राजेश्वरी को। ओरिएंटल इंश्योरेंस कंपनी जिसका हेडक्वार्टर आपका नई दिल्ली में है। फिर है द इकाबोग नाम की बुक को अभी ऑनलाइन रिलीज किया है, इसकी लेखक कौन है? जे के रॉलिंग है, जिन्होंने हैरी पॉटर सीरीज को लिखा है। फिर है किसे सिंगापुर में भारतीय उच्चायुक्त यानी हाई कमिश्नर के रूप में नियुक्त किया गया? तो आंसर होगा पी कुमारन को। और अभी एक आध दिन पहले हमने पढ़ा था पी के नायर, ये नाइजर में भारतीय राजदूत बने हैं, एम्बेसडर बने हैं। सिंगापुर के प्रेसिडेंट कौन है? हलीमा याकब है। सिंगापुर सिटी यहाँ की कैपिटल है। फिर एनपीसीआई यानी कि national payment corporation of India ने किस नाम से एक artificial intelligence based assistant chatbot launch किया? तो आंसर होगा पीएआई। एनपीसीआई के एमडी सीईओ कौन है? दिलीप असबे है। फिर है वन धन योजना कोविड 19 के बाद सबक पर वेबिनार का आयोजन किया किस राज्य की सरकार ने? राजस्थान सरकार ने। फिर है सेबी ने, आ, सेबी मतलब securities and exchange board of India ने national highways authority of India पर कितना का जुर्माना लगाया? तो आंसर होगा सात लाख रुपए का। और सेबी के चेयरमैन अजय त्यागी हैं और एनएचएआई के चेयरमैन हैं संजीव रंजन। फिर अभी फिचर रेटिंग ने वित्त वर्ष 2020-21 में भारत की जीडीपी ग्रोथ रेट कितने प्रतिशत गिरने का अनुमान लगाया है? तो आंसर होगा पांच प्रतिशत। और उसी तरह से स्टैंडर्ड एंड पुअर्स ने भी पांच प्रतिशत से गिरने का अनुमान लगाया है। फिर किस देश के तेज गेंदबाज शेहान मधुशंका को ड्रग्स रखने के आरोप में क्रिकेट के सभी फॉर्मेट से निलंबित कर दिया गया और इन्हें गिरफ्तार भी कर लिया गया? तो आंसर होगा श्रीलंका के हैं ये गेंदबाज। श्रीलंका देखो दो कैपिटल है इसकी, कोलंबो इसकी कमर्शियल कैपिटल है, श्री जयवर्धनेपुरम इसकी एडमिनिस्ट्रेटिव कैपिटल है। करेंसी है श्रीलंकन रुपी।
प्रेसिडेंट हैं गोतबाया राजपक्षे और प्रधानमंत्री हैं महिंद्रा राजपक्षे, दोनों भाई भाई हैं। फिर फ्लिपकार्ट ने आम किसानों को समर्थन देने के लिए किस राज्य के आम विभाग यानी कि मैंगो डिपार्टमेंट के साथ समझौता किया? तो आंसर होगा कर्नाटक, ताकि उन किसानों के जो आम है, जो उनकी फसल है आमों की, उनको बाजारों तक, दुकानदारों तक पहुंचाया जा सके, ताकि इस लॉकडाउन के कठिन समय में उनको पैसा मिल सके, उनका काम चलता रहे। फिर है किस आईआईटी ने ऑटोमोटिव और एरोस्पेस उद्योग के लिए मैग्नीशियम मिश्र धातु यानी कि अलॉय को बनाया है, निर्माण किया है, और ये रिप्लेस करेगा स्टील और एल्यूमिनियम को जो इन इंडस्ट्रीज में यूज होता है। तो ये बनाया है आईआईटी मद्रास ने। बढ़ते हैं आगे। तो स्टैटिक क्वेश्चंस की बात करेंगे तो पहला प्रश्न है, इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? लाउसेन स्विट्जरलैंड में है। अच्छा, इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी इसके अध्यक्ष कौन है? थॉमस बक है। फिर है सार्क समूह में कितने सदस्य देश हैं? तो हेडक्वार्टर देखो आपको सबको पता होता है हेडक्वार्टर कहाँ पर है, इसका काठमांडू में है। आपसे पूछा जा रहा है कितने इसके मेंबर हैं, मेंबर कंट्रीज है, तो आठ है। और आठ कौन कौन है? अफगानिस्तान, बांग्लादेश, भूटान, इंडिया, मालदीव, नेपाल, पाकिस्तान और श्रीलंका। सार्क मतलब South Asian Association for Regional Cooperation. फिर अगला प्रश्न भी मैंने इसी से मिलता जुलता पूछा, जैसे कि बिम्स्टेक के बताओ कितने सदस्य देश हैं, तो उसका आंसर होगा सात। सात कौन कौन? Bangladesh, Bhutan, India, Myanmar, Sri Lanka, Thailand और नेपाल। इसका हेडक्वार्टर आप जानते ही हो ढाका में है और इसके, इसका जो, इसकी जो अध्यक्षता है वो 2018 से श्रीलंका के पास है। और अभी हमने कुछ समय पहले एक न्यूज़ में पढ़ा था कि दो हज़ार एंड, 2020 के एंड में ये अध्यक्षता दे देगा किसको? थाईलैंड को। बिम्स्टेक मतलब Bay of Bengal Initiative for Multi Sectoral Technical and Economic Cooperation. फिर है डिस्पुर, ये राजधानी है किस राज्य की? असम की राजधानी है डिस्पुर, जिसके मुख्यमंत्री हैं सर्बानंदा सोनोवाल और गवर्नर है जगदीश मुखी। मणिपुर के मुख्यमंत्री बताओ एन बीरेन सिंह है। गवर्नर इसके कौन है? नजमा हेपतुल्ला है। और कैपिटल, कैपिटल देखो कैपिटल भी पता होनी चाहिए, मणिपुर की कैपिटल है इम्फाल। भारत के कैग कौन है? Comptroller and auditor general Rajiv Mehrishi है। सेबी का हेडक्वार्टर, सेबी मतलब Security and Exchange Board of India, इसका हेडक्वार्टर है आपका मुंबई में। और इसके अध्यक्ष हैं अजय त्यागी। छः माह का कार्यकाल इनका बढ़ा दिया गया, दिसंबर में तो इनका रिटायर्ड हो जाते ही है। फिर है सिडबी का हेडक्वार्टर, सिडबी, सिडबी का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? लखनऊ में है। और इसके सीएमडी है मोहम्मद मुस्तफ़ा। और अभी हमने इससे रिलेटेड एक Current Affairs में क्वेश्चन भी पढ़ा था, इसने अभी स्वावलंबन एक्सप्रेस ट्रेन भी शुरू की है। सिडबी मतलब Small Industries Development Bank of India.
इरडाई, इरडाई के अध्यक्ष हैं डॉक्टर सुभाष सी खुंटिया और इरडाई मतलब insurance regulatory and development authority, इसका हेडक्वार्टर है हैदराबाद में। नागार्जुन सागर बांध ये किस नदी पे है? तो ये कृष्णा नदी पे है। और ये स्थित कहाँ पर है ये? तो देखो ये आंध्र प्रदेश और तेलंगाना के बॉर्डर पर स्थित है ये नागार्जुन सागर बांध। और हाँ गाइज, अगर वीडियो को अभी तक आपने लाइक शेयर नहीं किया है, इसे लाइक शेयर करना भूल गए हैं तो प्लीज इसे एक लाइक जरूर दीजिएगा अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो। और अगर आप इसे शेयर करके सपोर्ट कर सकते हैं तो अपने किसी एक मित्र के साथ, या अगर आपका कोई स्टडी ग्रुप है तो वहां पे इसे शेयर जरूर कर देना। और अगर CRACK EXAM एप्लीकेशंस पे आप क्विज वगैरह सॉल्व करते हैं तो मेरी एक रिक्वेस्ट है आप लोगों से, अगर वहाँ पे कोई एडवर्टीजमेंट आपको दिखता है तो प्लीज उस पर एक बार क्लिक जरूर कर दिया करें। मुश्किल से एक आध सेकंड आपका खर्च होगा, लेकिन उसे एप्लीकेशन को और बेहतर बनाने में मुझे थोड़ा बहुत सपोर्ट मिलेगा, तो मुझे थोड़ा बहुत सपोर्ट जरूर करना। बढ़ते हैं आगे। तो इंपॉर्टेंट डेज की बात करेंगे। पहला प्रश्न है, भारतीय तटरक्षक दिवस हमने कब मनाया था? तो आंसर होगा एक फरवरी को, इंडियन कोस्ट गार्ड। अच्छा, डायरेक्टर जनरल कौन है इसके? तो आंसर होगा के नटराजन, कृष्ण स्वामी नटराजन। फिर है विश्व आर्द्र भूमि दिवस, वर्ल्ड वेटलैंड डे, हमने दो फरवरी को मनाया और अभी दस वेटलैंड्स को रामसर साइट्स का दर्जा भी मिला था। ये करंट का क्वेश्चन याद रखना। फिर है वर्ल्ड कैंसर डे, चार फरवरी को मनाया था और इस बार की थीम क्या रही? I am and I will. देखो एक कैंसर से रिलेटेड एक तो इंपॉर्टेंट डे आप और याद रखो, एक राष्ट्रीय कैंसर जागरूकता दिवस होता है जो हम मनाते हैं सात नवंबर को, और एक फरवरी में ही होता है इंटरनेशनल चाइल्डहुड कैंसर डे जो कि पंद्रह फरवरी को मनाया जाता है। तो इसको साथ में लिंक करके याद रखो तो चीजें आसान रहेंगी। फिर है राष्ट्रीय कृमि निवारण दिवस, नेशनल डीवॉर्मिंग डे, दस फरवरी को मनाया और दस फरवरी को ही विश्व दलहन दिवस, वर्ल्ड पल्सेस डे भी मनाया जाता है। फिर है international day of women and girls in science, ये हमने मनाया था ग्यारह फरवरी को और थीम क्या रही थी इसकी? Investment in women and girls in science for inclusive green growth. और ग्यारह फरवरी को विश्व यूनानी दिवस भी मनाया था। फिर है नेशनल प्रोडक्टिविटी डे, उत्पादकता दिवस, बारह फरवरी को मनाया गया। वर्ल्ड रेडियो डे तेरह फरवरी को मनाया, जिसकी थीम थी रेडियो एंड डाइवर्सिटी। फिर है राष्ट्रीय महिला दिवस यानी कि नेशनल वुमेन डे, तेरह फरवरी को मनाया था, सरोजिनी नायडू जी के जन्मदिन को मनाते हैं अपन। और एक इंटरनेशनल वुमेन डे, वो भी इंपॉर्टेंट है, अभी आठ मार्च को ही मनाया था अपन ने। फिर अंतर्राष्ट्रीय बाल कैंसर दिवस यानी कि इंटरनेशनल चाइल्डहुड कैंसर डे, मैंने ऊपर ही बताया था आपको अभी इसी के बारे में, पंद्रह फरवरी को मनाते हैं। और थीम क्या रही इसकी? No child should die of cancer, cure for more and care for all. फिर है विश्व पेंगोलिन दिवस, ये पंद्रह फरवरी को मनाया गया। तो गाइज ये था आज का हमारा Current Affairs का रिवीजन वाला वीडियो। अगर वीडियोस आप लोगों को अच्छे लगते हैं तो प्लीज इसे अपने स्टडी ग्रुप में अपने दोस्तों के साथ में शेयर जरूर करा करें। और अगर आप में से कोई इस वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रहा है और अगर आपको ये अच्छा लगा है तो प्लीज अपने ग्रुप में अपने दोस्तों के साथ में इसे शेयर जरूर करना। तो अब कुछ क्वेश्चंस आप लोगों से पूछे जाएंगे, उन्हें सॉल्व करिएगा और देखिएगा कितने क्वेश्चन आपसे बन पा रहे हैं, बाकी हम इनको कल सॉल्व करते हैं।